तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं कि आप एक मिन्ट में क्यूकर्ड कैसे रेडी कर सकते हो और क्यूकर्ड को हम कैसे स्पीक कर सकते हैं तो पहले मैं कुछ चीज़े आप लोग के साथ के लिए कर देना चाहता हूं इन दिस चैनल आपको हमेशा कुछ एवरी डे नए से नई वीडियो जी मिलेंगी जो आपके लिए काफी एदा हेल्पफुल रहेंगी विगॉज हमें उन चीज़ों को फॉलोड डेफिनिटिली करना चाहिए जो चीज़े हमारे लिए काफी एदा फाइदेमंद है फर्स्ट अफॉल हम कोशिश कर रहे हैं आपको ओल ओवर आलस के बारे में इन्फरमेशन और जितनी भी इसकी नौल्ज है वो प्राइड वाइड करने में विगॉज अगर हम डेफिनिटली कोशिश करेंगे तो आपका आलस एक्जाम के लिए कर सकते हो तो पहले ही कुश्च चीज़़ें के लिए करते प persuaded हमारे एलस एक्जाम में मैं हमेशा पताता हूं चार मडीव्स होते हैं तो मडीव्स ऐसे होते हैं जिसमें हम 9 बैंड स्कॉर ले सकते हैं और वो हंडेड परसेंट अगर हम उननकी प्रैक्टिस करें every day practice करें plus अगर उनकी tips and tricks हमें के उपर focus करें definitely हम उनमें अपना 9 band score cover कर सकते हैं वो 2 modules कैसे हैं आप भी बहुत अच्छे तरिक्के से जानते हैं और वो 2 modules में ही near about अगर 100 students exam दे रहा है तो 19 students को उन्हें 2 modules में सबसे यदा problem आती है first of all हम बात करें वो 2 modules जो उनमें 9 band score ले सकते हैं वो है listening and reading बच्चे ये दो ऐसी modules हैं जिसमें आप 9 band score तक ले सकते हो और यही 9 band score हमें काफी एदा help करते हैं मेरी file को लगाने में चाहे हम Canada जाना चाहते हैं चाहे हम US से जाना चाहते है any country जहां पर आपकी wish है जहां पर आपके parents की खुशी है आपको बेजना आप वहां पर जा सकते हैं but हमें exam clear करना होगा अगर आप Canada जाना चाहते हैं तो 6 band है plus 2 वालों के लिए और जिनों ने graduation की है उनके लिए 6.5 band score है बट यह काफी एदा tough है हमारे लिए लेने because यह काफी एदा hard work मांगते है और ऐसे बच्चों से आजगेट में मुझे calls and messages ऐसे बच्चों के आ रहे हैं जिन्होंने 3-3 बार exam दे दिया है 4-4 बार अपने exam को दिया है तो मुझे सुनने के बाद काफी feeling out जी लगते है यह क्या हो और क्या रहा है actual में कोशिश कर रहे है हम आप लोगों की help करने के लिए आप लोगों का साथ देने के लिए कि जल्द जल सब कुश हो जाए but main topic है हमारा cue card कि 1 minute में cue card कैसे ready करे 4 types के हमारे question पूशियाते है in the first part में हमें 4-5 minute हमारी family के उपर हमारी city के उपर हमारी Indian countries के उपर plus हमारे religion के उपर and मेरी past life के बारे में में पार्ट 1 में question पूश जाते है part 2 किसी के भी related हो सकता है जहां पर जो मैंने किया कि आप कैसे ready कर सकते हो part 2 के और यह part 3 की वो तो इसी के related ही आप से पूछा जाएगा अब मुझे part 2 कैसे ready करना है अब मैं actual में part 2 एक minute में जो दिये रहता है examiner मुझे हमेशा कहता है कि जिन्नों बक्चों ने speaking दी है you have a one minute to prepare your cue card so you have a one pen or paper you can write down anything else on it कि आप इसके उपर कोशी भी लिख सकते है यह आपका paper है अगर आपकी जगह पर मैं हूँ first of all आपसे के लिए का देना हूँ examiner हमारे mostly confidence check out करता है confidence के साथ check out करने में के बाद जो सबसे main thing जो हमारी check out होती है वो हमारी grammar होती है grammar में near about जो percentage निकाली आती है 25% है 25% मेरा confidence and 25% मेरी grammar यह दो चीज़े हैं कितनी प्लस प्लस करें कितनी बनती है 50% अगर मैं 50% यह दोनों चीज़े improve कर गया तो मेरे 7 band score कहीं भी नहीं गए 7 band score आ सकते है मेरे अगर यह दोनों चीज़े में improvement कर गया अपने real ILS exam में one thing more एक चीज़ और यह दोनों चीज़े मुझे clear करनी होगी but actual में मैं speaking करूँ कैसे मुझे पता तो है मैं करूँ कैसे first of all जो हमारा cue card है जहां हमारा past one speaking है mostly ज़्यादा तर वो किस में पूछ जायता 3p में वो हमसे 3p में पूछ जाता है अब यह 3p कौन से हैं अगर बात करें इन 3p के बारे में बच्चे तो यह 3p हमारे past, present sorry past simple present simple and future simple यह हमारे 3 है जो 3 simple में ही पूछ जाते अब आपको speaking देने से पहले 1 or 2 days हमें इन 3 के उपर जारा focus करना चाहिए तो हमारी speaking बहुत बेटर हो सकती है तो now describe a book you have a recently read अब मुझे यह q-card पुछा गया examiner कता you have a one minute to prepare your q-card this is a pen or paper you can write anything on it अब बच्चे बहुत सारे confused होते है अब तो पहले डरे होते है डरने के बाद वो और confused हो रहते है अब अच्छल में पूछ किया लिया गया मेरे से अब यह तो नहीं पूछागी नरिंदर मोदी को गोली मार दो तो यहां पर वो question पूछता है तो हमें simple उसका जवाब देना है simple उसका answer देना है first of all मुझे keywords find out करना बहुत जरूरी है इन keywords को read out करना हसे जरूरी है what kind of book कि book क्या थी what about किसके बारे में थी क्या कह रही थी लोगों क्या message दे रही थी and explain करें अब अगर यह चीज मेरे से पूछी आती मैं आपकी जगा पर बैठा था तो मैं कैसे prepare करता तो अगर बात करते हैं अपने cue cards की अगर वहाँ पर मैं first of all जब exam दिया था तो काफी बच्चे full lines से लिखना start कर देते हैं मैं आपकी जगा पर हो हूँ तो मैं सिर्फ इन चार plus का निसान को use करूँ plus का निसान use करूँ क्यों करूँ first of all what kind of book it is कि actually मैं book है क्या मैं पहले लोगों के बारे में बताऊंगा these days everyone have a mobile phone कि हर एक बच्चे के पास mobile phone है different people different choice for reading books हर एक इंसान की अपनी अपनी सोच है अपनी अपनी थिंकिंगे कि books को read करना है जा नहीं करना but mostly I also spend layers time with read books कि मैं अपना free time, latest time spend करता हूँ जग करती हूँ books को read करकर को कौन सी book read करनी है kind of book bollywoods करती हो, आप poems read करती हो anything आप उसके बारे में बता देना है हम वहाँ पर लिख सकते हो religion plus किस के बारे में है poem जिसमें भी आपका interest है what is about, किस के बारे में है वो book कैसे मुझे anonymous के बारे में काफी है, रीड़ोट करना पसांत है और कल रात ही उस बंदे ने एक टाइम ऐस हो था कि सब कुछ बेच दिये था अपना और उस बंदे ने 44 billion का twitter खरीदा है twitter जो एक site है ऐसे whatsapp है, instagram है, twitter एक site है 44 billion सारा पाकिस्तान खरीद सकता है वो बंदे इतने पैसे का तो सारा पाकिस्तान खरीद सकता है इतने पैसे का उसने वाले twitter को purchase किया है last night मैं जो आज रात किया है मैं सब याज सुबा किया, उसने कल रात किया है चलो leave it उसके बार में जो पढ़ना बहुत रही है सबसे बड़ी चीज वो अनपढ़ है और उसने जितना भी कुछ आज तक read out किया जितना भी पढ़ा है बिल्कुल free of cost पढ़ा है library से library में जे पढ़ पढ़ कर उस बंदे ने NASA खड़ी कर दी NASA के बराबर आज Space X उसके नाम पे चलती है Tesla Company उसके नाम पे चलती है क्योंकि उस वो पढ़ा लिखा नहीं है अम उसके बार में पढ़ना ज़्यादा पसंद है तो मैं बुक कर नाम कह रहे है Alone Musk Alone Musk किसने लिखी है क्यों लिखी है कब लिखी है किस टाइप की है उसकी past life के बारे में है क्या मुझे message दे रही है लोगों को उसने क्या कुछ क्रेट किया हुआ है मैं उसके बारे में बताऊंगा and explain करूंगा कि मुझे वो बुक पढ़नी क्यों पसंद है क्योंकि मैं जब भी demotivate होता हूँ When I also demotivate from my life then I also read that book because I also getting lots of motivation and lots of happiness by him or by it कि उसके दवारा मुझे उसमें काफी दा happiness मिलती है काफी दा खुशी मिलती है उस बिक्को पढ़ने में और उसके बाद मुरे में I also got a 100% energy in my body then I do that work but I want कि मैं वो काम करता हूँ जो मुझे करना चाहिए जो मुझे करना चाहता हूँ उसको करता हूँ और मैं अपना exam का clear करना है चाहिए मुझे life में कुछ आगे बढ़ना है set up करना है तो मैं उसके पीछे पढ़ जाता हूँ right then you can clear your eyes exam तो same essay मैं अपना cue card ready कर सकता हूँ कि just उसके बारे में बता कर मुझे वो पसंद किया just ये four things आप अपनी copy के उपर लेकर अपनी speaking को better बना सकते हो तो mostly speaking में हमसे सबसे ज़्यादा हमारा confidence level check out किया जाता है जब हम गुबरा जाते हैं nervous हो जाते हैं हमें कुछ याद नहीं रहता हमारा mind काम नहीं करता तो examiner समझ आता है कि ये बच्चा बस राम राम सकते हैं क्योंकि वो एक चीज़ देखिए हमसे पहले पक गया होता है काफी यदा बच्चे उसके पास आ चुके होता है speaking देने के लिए और सब को एक एक question repeat कर रहा है what is your name can I see your ID पक जाता है आप 10 बच्चों के साथ ऐसी speaking लो आप भी पक जाओगी मड़को कितने बच्चों की speaking लेते हैं तो हमें अपने आपको prepare करना है then we can do that तो होप सोदेट बच्टे कि आप को थोड़ा बहुता समझ आया होगा in this video और ट्राइ करूँगा next time और भी अच्छे से आप लोग को ideas समझाने की बहुत अच्छे से आपकी help करने में तो subscribe कर ले इस channel को for more videos keep supporting, keep love and God bless you everyone